लोफर कहीं के बत्तमीज घर में माँ बेहन नहीं लगता है तुपट्टा दे एसे कैसे चली जाएगी हाथ तो पूँचने दे मैंने पुलीस में कंप्लेंट कर दी तो पता है न क्या होगा तिरी तो मैं कुछ बोल नहीं ना हूँ तो जुबान ज्यादा चल रही तेरी समझती क्या तू ए शुरू करो चुड़ो प्लीज और जब हाथ पूँचो तो इसक चुड़ो प्लीज इसे चुड़ो थे प्लीज फट्रीज प्लीज प्लीज रही तो अज़े इस वाज़े से उन लोगों मुझे और मेरी कलिग रखू को बसे स्टेंड पर देख तो ज़रा अबसें श्टेंड पर खड़े कर रोमेंस कर रहे हैं हमारे देश की संस्कृति को ब्रश्ट कर रहे हैं कौनों तुम लग पेड़ी तो अगर यह लोग तुम्हारे एरिया में दिख जाए तो क्या करोगे जब पल से मारते जब पल से मारते तुम इंजार होके जाख रूँ छोड़ दो बताता हो तुझे अभी चल दिखाओ वो कौन है मुझे फूल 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 अरे नालायक क्यों बेटा ऐसा क्यों कर रहे हो तुम क्यों और बुड़ाओ मेरे जैसे लड़के को पैदा करने की ताकत है तुझ मैं में चान आग करो ए दो खोगीеж को था लिए podob औरी खोगे AAK घूँए से पडम करनी हमया गला मेंद मैं Kapal दोना है towो दोन में हम वाइए की प्र मैं हम आ का घ्या resolving हुआ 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 कि भommaceptions प्यखकर सुर्ण कुर्ण कर। भुआ हुआ जय ऎायर हाइ! हाइद लग! करण आप ही कला हाइ! चुरुट फे क practitioners लगती हो हाईद बस्टर अ河ू हाईद य। वारो tellement से? वारो पर फज। वारो, वारो, वारो वार χа यत्रनार्यस्तु पूजन्ते रमन्ते तत्रदेवता यताई नास्तु नपूजन्ते सर्वस्ता त्रपलहक्रिया मैं हूँ धर्मा, सब लोग घर में बड़े होते हैं, लेकिन मैं बड़ा हुआ हैं स्कूल में, जिसे आश्रम कहते हैं, और वो भी अनात आश्रम, अनात आश्रम मतलब अनात लोगों के रहने की जगा, और वहां सारे बच्चे अनात ही होते हैं, अनात मतलब जिनके माबाप ही होते हैं, हम लोग उन से पैदा हुए हैं, जो शायद समय से पहले माबाप नहीं बनना चाहते होंगे, हमारे माबाप नहीं थे, इसलिए लोग हम पर बहुत ज्यादा हमदर्दी दिखाते थे, लेकिन ऐसा क्यूं, ये तो मैं कभी समझ नहीं पाया, बच्चों, भगवा और अपनी जिन्दगी मौज मस्ती में निकाल दी, लेकिन तुम लोगों को अपना एक अलग इतिहास बनाना है, तुम लोग इस दुनिया को दिखा दो, ये तुम लोग भी बड़े इंसान बन सकते हों अरे, टाइम हो गया, बच्चों को खाने के लिए बुलाना होगा सारे बच्चों की तरह मैं भी था, लेकिन मेरा दिल सारे बच्चों की तरह नहीं था हम सारी मिलकर अभी साथ लोग हैं, तीन लोग चोर बनेंगे और चार लोग पुलिस बनेंगे पुलिस कौन बनेगा और चोर कौन बनेगा? मैं तो चोर बनूँगा मैं पुलीस बनूँगी मैं चोर बनूँगा मैं पुलीस बनूँगी तू क्या बने का धर्मा मैं बहुत बड़ा इंसान बनूँगा अरे यहां पर इतने लोग क्यों जमा हुए क्या बात है तुझे पता नहीं है क्या यहां एक बहुत बड़े इंसान आने वाले हैं हमारे अनाथाले में आज एक बहुत बड़े इंसान आने वाले हैं अच्छा, मतलब मुझे आज उसको देखना ही होगा ये, गार में घुमने वाला बड़ा इंसान बना है सारे लोग मेरे इस फैसले से बहुत खुश थे लेकिन एक लड़की थी जो मेरा मजाग उड़ाती थी ए बड़े इंसान यहां पड़ा उस पेड़ पर मेरी पतंग भज गई है उसे निकाल कर दे दे अरे वो तो बहुत उपर है किसी बड़े इंसान को बोलो वो निकाल देंगे तो ही कहता है ना कि मैं बड़ा इंसान बनूँगा और दात निकाल कर हैसले मेरी पतंग निकाल अब चुप क्यों हो गया अरे इससे दूरी रहना अच्छा होगा उसे देखकर बहुत ज़रों से गुसा आता था लेकिन वो बहुत ही छोटी थी लेकिन एक दिन मैंने उससे मजाग करने के लिए दोस्ती कर ली दे ना इस बात नहीं करूँगी दे दे अरे क्या हो गया इसे दे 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 ना ऐसा लगता है ये तो खूनी पी जाएगी खून पी जाएगी है सच में खून पी जाएगी एक दिन एक बड़ा परिवार आया और उसे कार में लेकर चला गया मैंने उसे आखरी बार देखा था और उसके बाद वो कहां चली गई मुझे पता ही नहीं चला मेरा नसीब भी अच्छा ही था थोड़े दिन बाद एक और बड़ा इंसान आया और उसने मुझे गोट ले लिया आश्रम में दस बच्चे एक साथ रहते थे लेकिन यहाँ पर यह दस रूम मेरे अकेले के लिए ही थे अब मैंने सोच लिया था कि मैं बहुत बड़ा इंसान बन गया हूँ और उसी समय मुझे जिन लोगों ने गोद लिया था उनकी फैक्टरी में आग लग जाने की वज़ह से बहुत से लोग मर गये थे कोट ने हमारी ही गलती बता कर हम पर बहुत बड़ा फाइन लगा दिया उसे चुकाने के लिए हमारी प्रॉपर्टी जाइदा सब कुछ बिग गया लेकिन फिर भी पूरा नहीं हो पाया जो घर था वो भी चला गया और आखिर में सब कुछ खोकर नई जिन्दगी को ढूंते हुए उस महल से हम स्लम में आ गए लेकिन कोट केस तो अभी तक चल ही रहा है बस यही है मैड़ा मेरी अब तक की लाइफ आपकी स्टोरी तो बहुत कमर्शियल है लेकिन बड़े इंसान बनने का सपना अब भी वैसा ही है क्या आप बिल्कुल, बेटर देन बिफोर शांती से बैटने वाली बात ही नहीं है आपके सारे बड़े सपनों के लिए बेस्ट अफ लग धर्मा जी तो ये थी फ्रेंस धर्मा जी की कहानी इसी तरह कल किसी और एरिया में किसी और इंसान की कहानी हम लेकर आएंगे तब तक के लिए आप लोग देखते रहे राज म्यूजिक हिंदी अभी तरह घर का सिच्वेशन उस रेंज पे नहीं है तारू लेने के बाद कबाब लू या नहीं लू यह हम सौ बार सोचते हैं और रास्ते पर अगर कोई कडक लड़की आ जाती है तो हमारे रेंज में नहीं आएगी जाने दे यार ऐसा कहकर जीना हमारे पास ही कैलाने से अच्वा कार में घूमने वाला इंसान बना है वा सूपर बड़ इंसान बन कर hic Mü और उंसान ही बन कर मरना यह को दिल दे दे दिल जलेले मेरा ही दिललेले दिलले या देदे बंदा ऐसा नहीं मिलेगा फ्री में मिलेगा तब भी नहीं चाहिए तेरा देले इसकी फालतु शकल देख दना डाला ना यही गलती थी मेरी बंदरिया की जैसी और गमान देखो इसका जाने दे छोड़ यार इदर आना किया रहे तेरे से बड़ा तो तेरा बैक दिख रहा है बुक्स है भाई कितनी फीसे तेरे स्कूल की एक लाक है अगर तुम पढ़ने जाओगे ना तो एक लाक रुपे पूरे वेस्ट है आज कल के बच्चों को एरिया के सीनियर्स लोगों का डरी नहीं है देगा कैसे बात कर रहा था अब श्षिश्य धी या구요 और चिल यदेश्ट कियह दो देंगे किता है कि वेल्ट ने में उबाएपए बहु को आज अडिल कुछ कि मत बचिए बच्चे याय गाना ये जो बोल से वडवाद करे यह श्युनिश्यां एंदोर। का स्वतना की यह थाठी बालने लाए प्रवाइब नियुक्त लड़के खड़े थे जाकर खड़ा हो गया बेल्कुल भी निडरा हर एक एक को टूल के साथ पटक पटक कर मरा मैंने सारे होस्पिटल में पड़े हैं पता है आपको मैं क्यासा खिला रही हूं तुम तो जानते हो ना मुझे जड़ता नहीं किसी से मैं धर्मा मुझे तुमसे थोड़ी बात करनी थी कि दर्मा मेरी प्रफॉसल के बारे में जोचा के तुमने ए चल रहे गाड़ी निकाल जब ए लगधी कुछिंग नहीं होता है क्या कोई लडकी पसंद पुछ पेसा निया ठारती इतनी सारी लडकियां होते हुए भी गाड़ी के पिछ बिटा कर लिए लड़की को पाना कोई म मुझ पाएगा मैं कौन हूँ कश्या ब्रह्मा का बेटा इस रिष्टी का संग्रक्षक चतुर मुखी ब्रह्मा का पोता विधाता की विधी को बदल कर मौत के सामने खड़ा होने वाला महान राजा हूँ मैं अदित्य के बच्चों के हट को जला कर अदित्य के हट को रोकने वाला सासी हूँ हटला पिटला सूतला रसातल महातल पताल सब को पैरों से कुछला ये गलत है क्या हेलो कि ये रवी का माल है एक का डबल आना चाहिए अगर मिस हुआ तो तू मिस हो जाएगा ठीक है भाई कि बख्यां कि शेयर्ले कि आरे करने है अदो है अदो है अदो है जोड़ दो भाई जोड़ दो भाई प्लीज बेच रहा है भाई चोड़ दो भाई लेकर उसमें मिलावट करके बेच रहा है जोड़ दो भाई बारा नहीं करेगा ना बाई चल निकल कान के नीचे कहां पे है तेरा हरी बाई हर जगा नसर आ रहा है बाई चल ठीक से पता कहां पे है वो सच में बाई मुझे आरज जगा नसर आ रहा है ऐसे ही नसर आना चाहिए ऐसे ही यार इस लाइफ है यार इन लोगों के हमारा तो वही है मिर्ड करास का चोटा सा गयार सोने के लिए भी लोन लेकिन कुछ भी कहो भाई महनत नहीं करेंगे तो कॉंफिनस भी नहीं आता है बात तो सही बोला गुरू जीना है तो बड़ा आदमी बनके ही अब क्या हुआ चाय लेना चलिए मुझे दर यह कहां जा रहा है यह कहां जा रहा है अंधा एक्या तो इडिया तो यह तर आप गरम चाय फेको मुँपे कैसा था तेरे को बिल्कुल दर नहीं लगता है तो अब है क्यों प्या तुछ एसा करते है शरम नहीं है एक तरफ तो यह बोलता कि तुछे बड़ा इंसान बनकर जीना और ऐसे बेवकुफा ओली हर्कते करता है त्टी अरे जो धक्य के थ्रील में मज़ा आए ना वो कहीं नहीं है जिस लड़की से हम प्यार करते है उसके लिए ज दखके से क्या मिलेगा यार बहुत मज़ा आएगा करके तो देखो यार एक बार क्या मिलेगा अरे मार के देखो मज़ा आ जाएगा अब यह इतना कह रहा है तो करके आओ यस अरे अरे निवा जाओ जाओ लुवा जाओ जाओ लव विज्या देख भाई तु बोल रहा है तो कुछ मिलना चाहिए देख बाई जाओ तो सही ये लाओ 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 विजय होकर आना जाबाज दिग्णा नहीं के तेरेको तिरेको तेरे बद्दे के लिए ये अच्छी है ना देखतो ये सब किस लिए अन्न पूरुना जी तुर्फारी लिए लिए हमने कुछ नहीं किया बिटा ये छोटी मोटी खुशिया ही है हमारी जिंदगी में अरे आपकी तबियत पहले से ठीक नहीं है तो ये सब क्यों करते हो आप आराम से अपनी जिंदेगी बिताईए ना और मुझसे कोई आशा रखने की जरूत नहीं है अरे क्या हुआ जी आज के जमाने में बच्चे चाहते हैं कि हमारे मम्मी पापा हमारे लिए जैदाद इकठी करें और ऐसे में हमने अपने बेटे के लिए कुछ भी नहीं किया इसी बात का बहुत ज्यादा दुख है मुझे होली होली आई होली खेलो खेलो जीवर के रंग होली होली आई होली खेलो खेलो जीवर के रंग रंग दो इस दुनिया को आज अपने रंग से दिखा दो दुनिया को अपनी होली के रंग मेरी बात सुनो अभी मैं ओफिस ड्रेस में हूँ अगर कलर डाला तो अच्छा नहीं होगा अगर यह बात मेरे दोस्तों को कलर लगवान आई पड़ेगा यही सम्मना कर रहा हूं में अबे तेरी तोड़ी आज़ा आया आई! कि अएशाव यहा कुटिछ जिर दू खुछन्हें अचथुर चों कि हमा जिर्ड़ा का फाफ यह जब दू हुचत है अजय अजय आजय आजा मारेंगा हरा भी इसन सारे, மे इसन सiłκा प्सकिन आजा प्सका अीज़ लड कर थे टुब लुब collaboration झाँ़ झाई झाँप झाई झाईब in झाईब झाईब उखवार के अर नजय कर सकत तो आहाँ हुआツा थैसे लो रुग vuट वांडाय और आ हांडाद को आह 的 होगा हुआ टूञा नय ही जए 当然 बाते हुआ आप Anya को अदे अरे लोग अ λέत के लिकया आहा हुआ जाना चाहिए वो धर्मा गैंग और रवी गैंग में आपस में लड़ाई हो रही है एरिया में यह सब ठीक नहीं हो रहा है देखो दोस्तों अगर तेवार मनाना है तो अच्छी तरह से मनाओ इसी एरिये में ऐसे लड़के हैं क्या जरा अपने आपको देखो आगे से ऐसा नहीं होना चाहिए चलो हाथ मिलाओ क्या बे अबे क्या तुम लोग यह जगडा यह सब करते रहते हो एक ही तो लाइफ है तुझे भी वहां होना चाहिए तना अच्छे से पीड कराती तू ठीक से समझती है डायलोक्स लो बोलो कहां से ओपनिंग से क्या गैबल करना है या ऐसा ही बोलना है डायलोक्स अच्छे से याद है ना मेरा रेडी है अरे लेकिन मैं नहीं हूँ यार ऐसा है तो गैबल नहीं करते ऐसे यह ले लो हां दोस्त महामंत्री जी महाप्रभू अत्याचार से मुझे मिलने का कारण अरे अत्याचार नहीं अधी शिग्र होता है ओके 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 अर्मा मैं सच कह रही हूं हंडेट पर्संट ये शो की वाट लगा देगा अरे वो थोड़ा टंग ट्विस्ट हो गया या त्विस्ट हो नहीं वाले चल दर्मा पहले इसका कारेक्टिर चेंज करो है चुप रहे आज ध्य यार पहले से हिंदे इंप्रू हो गई है मेरी उपर से राजा की भाषा बोलनी है की बाषा नहीं बीए हींदी बोलने वाला हरे एक राजा होता है बहुत बढ़ी है ठीक है यहार गुरु खरू करता है भागल महा मंत्री जी ऐसे अत्यातूर से मुझसे मिलने का कारण महा प्रभू गाउं में सूखा पढ़ जाने के कारण हमारी प्रजा बहुत ही दुखी है किसान अपने खेतों में कुछ भी उगा नहीं बा रहे है हम और हमारी प्रजा कुछ भी कर ले लेकिन फिर भी मौत आ ही रही है प्रभू हमारी प्रजा आने वाली पिढ़ी को लेकर बहुत ही असमंजस में है असमंजस की कोई बात नहीं है हर एक साम राज्य में हर एक राज्या अपनी प्रजा के लिए भगवान बन कर जीता है और इसी कारण से आज मैं इस महासबा के सामने प्रतिक ज्या लेता हूँ कि मेरी प्रजा के समस्या के निवारन के लिए मैं अपनी सारी धन, दौलत, राज्य का खजाना, सब कुछ अपनी जांगों को समर्पित करता हूँ क्या हुआ? अपनी जनता होती है, अपनी जांगों नहीं अरे, सुनना, अब ऐसा कोई पर्फॉम करता है कि यह तु जान बुझ करके डबल मिनिंग बात ये कर रहा है न? नहीं, बिल्कुल नहीं, टॉंक टुइस्ट है मुझे पता है कि तु ये सब जान बुझ के कर रहा है, समझा? कौन है यार, ये, कुछ भी मिनिंग निकाल रही है डबल मिनिंग को तो तु क्राइम की तरह पकड़ रही है आजकल डबल मिनिंग का ही ट्रेंड है पुराना एक्ट भी डबल मिनिंग की वज़े से ही सक्सेस हुआ था अपने भाई नहीं लिखा है, क्यों गुरू? डबल मिनिंग क्या क्राइम है? मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या गुरू, ऐसा क्या हो गया? कल मैंने एक सीन देख लिया वो देखने के बाद पता नहीं क्यों क्लेरीटी मिल नहीं रही है, यार क्या यार, ऐसा क्या सीन्था? यार, मेरे भाई ने कहा था हूँ सब्सक्राइब एक पर हाथ खड़े कर दिये हाथ खड़े कर दिये या हाथ दे दिये? अरे बता ना शर्मा क्या रहा है अरे बैलून बापा बापा हाथ छोड़ो ना बापा अरे हाथ छोड़ने को कह रही है मुझे बैलून चाहिए बापा हाथ छोड़ो ना बापा अरे हाथ छोड़ दिया यार अरे चुपोजा आबे डाटेंगे चुपोजा हस मत पापा क्या हूँ आप रोक्यों रहे हैं पापा क्यों रो रहे हैं आप कुछ नहीं बेटा चला ठीक है यारो आप सॉरी यह तो टंकी वजे से ऐसा हो रहा था फिर भी आप सॉरी यह कब है यह कब है यह मधू क्या हुआ बोलना अरे क्यों रो रही है क्यों रो रही हो अरे क्या हुआ क्या हुआ मधू क्या हुआ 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 लेकिन इस बात को लेकर मैंने कभी बेजिक्र नहीं किया लेकिन उस दिन उन लड़कों ने उस लड़की के साथ लोफर कहीं के बत्तमीज घर में माँ बेहन नहीं यह लगता है तुपट्ट्टा दे एसे कैसे चली जाएगी हाथ तो पूँचने दे मैंने पुलीस में कंप्लेंट कर दी तो पता है न क्या होगा तेरी तो मैं कुछ बोल नहीं ना हूँ तो जुबान ज्यादा चल रही तेरी समझती क्या तू ए शुरू करो चुड़ो प्लीज और जब हाथ पूँचो तो इसक हुआ हाँ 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 हुआ हटाँ हाँ हुआ है अ यहहाँ है अ यह थो फूए लोफर्स उसी वजह से उन लोगों ने मुझे और मेरे कलीग रखूको बस इस तेंड पर देख तो ज़रा है स्टेंड पर खड़े होकर रोमेंस कर रहे हैं हमारे देश की संस्कृति को ब्रश्ट कर रहे हैं कौन हो तुम लग पेड़ी तो अगर यह लोग तुम्हारे एरिया में दिख जाए तो क्या करोगे जब पल से मार रहा है जब पल से मार रहा है तेम इंसार हो जाटने हरो जब दो बताता हो तुझे अभी चल दिखाओ वो कौन है मुझे फूल हूल फूल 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 अरे नालायक क्यों बेटा ऐसा क्यों कर रहे हो तुम और बुड़ाओ फर्स्ट नाइट के लिए फूल बेज रहा है क्या हुआ बेटा फूल क्यों खराब कर रहे हो कि या गुरू यह बुड़ा तो तुमको बेटा बोल रहा है ये बता बुड़ाओ मेरे जैसे लड़के को पैदा करने की ताकत है तुझ मैं deja यख हाग हुआ है कर दो तरह पर नाय हुआ आुर 게임 कर दो कि दोए कि दो कि दो कि दध सिवा गो यह जो हों एड़ एड़ हो एड़ एड एड़ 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 अ हो अ बसके प्रोड़ एड़ एड़ हो एड़ एड़ वाः। झायो ऐख तुनी यंध गड़े जग दो पह जोगा हुँ आजया हुँ हुऊ संवर्ड घ्रॉप गजैं.... includ这 हल גם आól को आ रिक वराख भனंग plea ट्र लग तुल हाई लो खो खार लो खार बारों से बारों लो ऐरों लो ईए बारों लो खार नमस्ते सर, नमस्ते धर्मा, क्या बात है आप यहाँ पर? देखो बिटा, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, चलिए, देखो धर्मा, तुम्हारे पापा इतने दिनों से केस लड़ते आ रहे हैं, और अब वो मुझसे कह रहे हैं कि केस छोड़ दो, अगर और छे महीने केस को कोट में चलाएंगे, तो जज्जमंट हमारी ही तरफ होगा, अगर ऐसे ही हमने केस बीच में छोड़ दिया, तो इतने सालों की महनत, इतने सालों का परिश्रम, सब कुछ बरबाद हो जाएगा, इसके बाद ये भी नहीं कह सकते, कि तुम्हारे पापा को जेल नहीं होगी, हे, क्या हुआ बताओ ना, आगे क्या करने की सोची है तुमने, आगे तो कुछ नहीं, मतला, अरे दिवार है बाबा, ज्यादा शुराबयों की तरह ड्रामा मत करो, तुम्हारे पापा मेरे घर आये थे, वो क्यों, मदद मागने के आये थे, वकील को देने के लिए पैसे नहीं है, वकील ने कहा कोर्ट का आडगुमेंट रोक देंगे, अगर ऐसा हुआ तो तुम्हारे पापा जेल जा सकते हैं, अभी उन्हें तुम्हारी मदद की जरूरत है, तुम कहीं जॉब ट्राइ करो ना, अरे छोड़ो ना, कौन क अपना तो सिर्फ एक ही फंडा है, सक्सेस्फुल मैन बनने से अच्छा, फेल्योर बॉस बनना पसंद करूंगा, ठीक है गुरू, तुम बस बॉस बनो, तुम्हें अपने घर की प्रॉब्लम को समझना चाहिए, अपने माबाप के बारे में सोचो, माबाप को बीच में मतल माबाप को लेकर फीलिंग्स ही नहीं है, तो फिर मैं क्या करूं? ठीक है, इतने दिनों तो गुनों ने मुझे पाला है, तो उसी आइसान को चुकानी के लिए मैं कहीं पर काम तो खरी लूँगा, चलो सर, कोलापूर की दरफ जा रहे हो गया? हाँ, लेकिन क्यों? तो मुझे ड्रॉप कर दोगे सर, कौन सा ग्रेड है? लेबर ग्रेड है सर, आगे भी एमसी की बस मिले की उस पर चड़के जाओ चलो चलो जल्दी चलो जल्दी उतरो रास्ता दो चढ़ने के लिए दरवाजा बंदकर अब तो तो तुमको नहीं है इस बस में तुम्हे चढ़ना नहीं चाहिए इसी बीड में आकर मारोगे तो हम क्या करेंगे यहां आगे बड़ो जल्दी ले और निकल बारात में आया है क्या चल निकल जल्दी दूसरों को आने दे जल्दी आओ जल्दी करो जाना है कोलम पुनागर 15 रुपे निकालो यह लो चेंज दो ना गुरू देखो पीछे लिखा हुआ है पीछे लिखा हुआ है गुरू पीछे मतलब बस के पीछे नहीं टिकेट के पीछे जब तुम्हारा स्टॉप आएगा तो इसे दिखा कर चेंज ले ले लेना वैसे भी काम पर लग गया है दो पैर में खाना चाहिए खाना लगरते देना अरे गुरू क्या इनिफॉर्म है यह पीमसी में घूम रहे ह अरे कुछ नहीं है गुरू काम मिल गया है क्या समल कर रहे तो उपर जला जाएगा काम कर रहे हो और तुम काम कर रहे हो और एक साल बात मुझे बोलो बॉस की पोस्ट देने वाले हैं वह सूपर है यह वह सब ठीक है ब्यम सीटी के बस में क्यों घूम रहे हो कैप फिसलिट नहीं होगी क्या वैसे फ्रेंड मिला था बस पर इसलिए उससे बात करते करते यहां तक आगे चल दीक है मैं मिलता हूं तो मैं भी कह रहे हूं ना अरे वह देख तो काम पर जाने लगया क्या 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 जलो जल्दी उत्रों नीचे बेटा ओठ चल क्यों अटो देखता नह कहां कहां से आजाते हैं अब यहीं अब यहीं फट्रों में जा रहे हैं एक मैं प्रब्लम हो गही है है यहीं प्रब्लम्यू चाहिरी है जैल में चक्की पीचे अहां धार्याट बिदा छा अब अबे क्या सोच नहीं जला देखो यार कैसी है गाड़ी क्या गुरु लट्री लगी क्या लट्री नहीं लगी है भाई एक सेट की बेटी को पटाया है उसे ने दिलवाई है धर्मा तू नहीं गाड़ी कब लेने वाला है यार उसका टायम है गाता वो ले लेगा तू जाना टायम ऐसे नहीं आने वाला है दोस्त खुद को क्रियेट करना पड़ता है पैसे ना हो तू दिमाग चलाना पड़ता है धर्मा किसी अमीर लड़की को पटाना गुरू और उसके पैसों से आश कर इजीली पटा सकते हैं एक बार अगर लड़की पट गई ना तो पूरी लाइफ सेट हो जाती है सोच कर देखना यार अब दे तेरी भाइस अधियों के पैसे मुझे सब्सक्राइब कर दो ले मैं खाना लगा दोग नहीं है मुझे तेरा पसंदीदा पुलाओ बनाया है मैंने थोड़ा सा तो खाल सोना नहा लिया क्या तुमने अरे लाल वाली चूरी मत पहन तू पहले सही लाल है ब्लू पहन और एक टाइट वाला पैंट पहनना अरे सोना बस में नहीं बाबू फॉर्चुनर में जाएंगे ना अगले शुक्रवार को बेंस आएगा हां तुझे और पुजा को लेकर जा सुना सोना अब बैच से चल कर रहा है अब कर रहा है पूरी तरह से बदल गया है हाई है बाप्रे क्या सर काम पसंद नहीं है फिर भी पूरे दिल से काम कर रहा है लेकिन जिन्दकी जीने के लिए काम तो करना ही पड़ता है और इसे ही जीवन शहली कहते है मैं हुचपा हूँ ए डरो मत सिर्फ नाम का हमारे यां ऐसे कौमन नाम होते हैं तुम्हारा क्या नाम है धर्मा देखो धर्मा अगर तुम्हें ये काम पसंद नहीं तो अभी छोड़ दो नहीं तो इसमें फंस जाओगे तुम मेरी तरह मतलब आपको भी पसंद नहीं था क्या मेरा लक्ष कुछ और था क्या सर तुम भरोसा नहीं करोगेमने ब हीरो बनेगा, हीरो, ऐसे लोगों से पूछना ही नहीं चाहिए, बंदर क्या जाने अधरक का स्वाद, सच है उच्छा भाई, सच है, देखो भाई, देखो, मेरी हालत देख, कमिटमेंट की वज़ा से सपनों को छोड़ कर काम पर लग गया, और अभी काम ही कमिटमेंट बन ग जा, ये काम छोड़ कर चला जागा, जा, कौन है इंडेस्ट्रियल बस्टो पर उतरने वाला, बाहर निकलो, आजाओ, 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 जलो चलो, जल्दी उतरो, आजाओ, जल्दी चलो, जल्दी चलो, जल्दी चलो, जल्मा, अगली बस आने में बहुत टाइम है, मैं हाँ, हाँ, बोलो, आज क्या-क्या होमवर्प दिया है उसे, हाँ, थोड़े बहुत क्या है, तुम पूछती जाओ, मैं बताता जाओंगा, ठीक है, कोयम पुनगर दीजिए, हाँ, पापा, करनाटक का पहला मुख्यमंतरी कौन था, अरे हमारे सदानन गोड़ा जी, अगला सवाल पूछो क्या पापा, हाँ, हाँ, मैंने 20 रुपे दिये थे, ओ, बातों में भूल गया कोयम पुनगर, तमिल नाडु में पहली महिला मुख्यमंतरी कौन थी पापा, अरे वो है ने अपनी, जैमाला, हाँ, हाँ, अरे मैंने 20 रुपे दिये थे आपको, अरे बातों बातों में फिर भूल गया, सोरी, सोरी, कहा जाना है अपको, कोयम पुनगर, हाँ, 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 कोरोना सबसे पहले कहां पर आया था पापा, अरे वो ही अपने गले में, मैंने 20 रुपे दिये थे भाई, थू, हे, मैं बात में बात करता हूँ, कन्फ्यूज हो गया हूँ मैं, कहां जाना है, न्यू यॉर्क, हाँ, दो रुपे आपको और देने होंगे, न्यू यॉर्क, न्यू यॉर्क कहां पर है, अमेरिका में, हाँ, हमारी बस वहां नहीं जाती है, लास्ट कुवेंपूर नगर है, अरे तो भाईया मैंने वही कहा था, अरे पहले बताना चाहिए थे ना, अभी मुझे ही 5 रुपे देने होंगे, कैसे बच्चे हो तुम यार, हाँ, हाँ, अ सत्या, नमस्कार, अरे ये तो सारी औरते बरबाद हो गया, पहले के जमाने में कितना सही हुआ करता था, हमारे जमाने में, अगर एक लड़का पीछा करते हुए आए, तो उससे पलट कर देखने में भी सोचते थे, और आज कल के लोग, एक बार सीर उठा दिया, तो जुक होते होते हैं बची, चुप चाप टिकट दे दी और मैंने पैसे भी नहीं मांगे, मैं ड्राइवर के बगल में जाकर चुप चाप खड़ा हो गया, अरे शेकर भाई, आज केल की लड़किया जो है, सिब जोरदार ही नहीं है, नौटंग की बास भी हो गई है, और बेचारे चुप हो जाए यार, बोलो गुस्सा हो जाएंगे, हाँ सहीका, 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 श्रम जीवी हैं, हम ये कहकर घुमने वाले सारे मर्द पिल्कुल नौटंग की बास होते हैं, अपने ओफिस में आठ घंटे की ड्यूटी कर ली, तो सब कुछ खत्म, फिर तो बात ही मत करो, और हम जैसी ओड़तें, ऑफिस में ड्यूटी भी करती हैं, और घर का काम भी करती हैं, पती को संभालना पड़ता है, बच्चों को संभालना पड़ता है, उनका खाना, पीना, बदवाई, सारी जिम्मेदारी हमारी होती है, उसमें से कोई भी जिम्मेदारी आप लोग लेत तेरा साइज छोटा होने के बावजूद डाइलाग बढ़िया मारता है क्यों कुछ बोलते क्यों नहीं ये लो पानी चाहिए क्या ले लो पानी ले लो अच्छा तुम लोग औरतों के बारे में ऐसी वैसी बाते करते हो ना अगर एक बार अपने दिल से पूछो ना तो कौन स नहीं ये पता चल जाएगा और अगर क्यारेक्टर देखा जाए तो दुनिया के सारे मर्दों को और तो से अच्छे गुण सीख लेने चाहिए बहुत होगे आप चुप हो जाओ मैं आपकी इस बात को नहीं मानता बड़े-बड़े खुड होते हैं मर्दों में इसलिए नदी का नाम और तो पर है अरे बालती की बंद हो गई देखो नदियों को औरतों का नाम क्यों दिया गया है आसानी से खराब कर सकते हैं इसलिए कोई नदी नहीं छोड़ी सारी नदियों को बिगाड कर कैरेक्टर लेस बना दिया है तुम लोगों ने ये मर्द लोग ना रेपिस्टी होते हैं अरे भाई मैंने सीटी नहीं बजाई तुम चलाते रहो रोकना मत मजाक में कही हुई बात को प्रूफ नहीं कर सकता हूं मानता हूं और सुन लो औरते स्रेश्ट होती हैं त्याग में होती हैं सब कुछ होती हैं फिर भी वो चाहे कितनी भी कोशिश क्यों ना कर ले हम मर्दों की बराबरी कभी नहीं कर सकती हैं हम लोग मर्द हैं, हम लोग ही ग्रेट हैं, ये कहने वाला तुम्हारा दिमाग तुम्हें ओरतों के लेवल से भी नीचे लेकर जाता है, इस धर्ती पर होने वाले हर एक चमतकार के पिछे, ओरत और मर्द दोनों का समान अधिकार होता है, समझे, पता नहीं हम लोग मर्द होन एक टेस्टिकल में बस सेल बनकर ही रह जाते हैं, ये टेस्टिकल समयने क्या होता है? इन सबसे ज्यादा ओरत को मर्द से हुए और होने वाले, और आगे भी होने वाला एक बड़ा धोका ये है, कि उसका एक एंटर्टेन्मेंट की तरह यूज हो रहा है, इतिहास निकाल कर देखोगे तो एंटर्टेन्मेंट के लिए औरत हो दी दी, लेकिन आज के इस पुरुष प्रधान समाज में बस औरत ही एंटर्टेन्मेंट बन गई है, अरे इस दुनिया में औरतों को ही बस बिजनिस बना कर बिठा दिया गया है, हर चीज की मार्केटिंग में उसे अपन जिसम दिखाना पड़ता है, एक बिस्किट के एडवर्टाइस्मेंट के लिए लड़की की जांगे दिखा कर उससे पैसा कमाते हैं, बोलते देखो ये हमारी कंपनी का बिस्किट है, खाओगे तो मज़ा आएगा, है ना, अरे बिस्किट के मार्केटिंग करने के लिए और सत्य बताता हूँ आप लोगों को, जानवरों को मार कर उनका मांस और स्किन को बिस्निस के लिए रख देते हैं, इसके मुकाबले देखा जाये तो, और तो पर तो कुछ भी मुसीबत नहीं आई है, लेकिन आगे चलके बहुत खत्रा हो सकता है, बहुत ज्यादा ही ज्यान दे रहा है ये, इसकी तो टांग खेचनी होगी, हम्, हेलो, एक्सक्यूज मी, औरतों को एंटेटेन्मेंट के तौर पर सिर्फ मर्द ही नहीं इस्तमाल कर रहे, औरते भी इस्तमाल कर रहे हैं, औरतों द्वारा डिरेक्ट की गई मुवी में, आइटेम सॉंग नहीं होते हैं क्या, फरा खान ने भी एक मुवी डिरेक्ट की थी, जिसमें शीला की जवानी सॉंग था, क्यों, वो भी एक औरत ही है न, मेरी एक बात अच्छे से सुनो, जब टाइटैनिक डूब रहा था, तभी औरतों की जान बचाने के लिए लाइफ बोर्ट को छोड़ कर मर्दों ने अपनी जान दी थी, अगर सच कहा जाए तो त्याग का दूसरा नाम ही मर्द होते हैं, सबसे आगे लड़के ही होते हैं क्या पॉइंट मारा है बिटा तुमने, सबाज अरे, आसो या, आसो ना वा, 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 क्या बोला है बेटी तुमने, इंटेलिजेन केरला नगर द्रागीया है विटी, स्टॉप आगिया है बेटी, मैंके कहल मिल नगर बस अब भाइ प्टोप आऊ शीलाकी जाभणी आम चू सेक्षी गोरियू समस्या है पक्का समस्या है छोड़ना मत कल जो हुआ सो हुआ लेकिन आज मन छोड़ना कल से भी अच्छा पॉइंट बता कर हराना इन औरतों का बहुत ज़ादा ही हो गया है आज के लिए सब रानी बन गई है आज कुछ भी हो जाए कोई बात हो जाए तुझे पता नहों तब भी चलेगा मूतोर जवाब देना छोड़ना मत मत छोड़ना पैसे दिये बिना ही आ गई मैं अच्छा क्यों काका आज बहुत चुपचा बैठे हो आखिर बात क्या है नहीं बेटा आज कल के यूथ का कोई भरोसा नहीं क्यों अंकल क्या हो गया क्या बताओं शंकर भाई आज मैं एक बस्टॉप पर चुपचा बैठा था तुम संदर लग रहे हैं तुम मुझसे मिलने नहीं आ अच्छा तुम कौन हो ऐसा मैंने कहा था या देना क्या कहा था लेक्चिरर कहा था तुम भी ना अरे अरे उसने किया बहुत बद्बू आने है यार मैं तो सही नहीं पा रहे हूं चलो चलते हैं रहे से इस करनी खुद की नाम मेरा ऐसा हाइज इस बस का टॉपिक पाद की कहानी है ऐसा ही है शंकर भाई ये आज कल के यूत खुद के पाद की जिम्मेदारी नहीं ले सकते हैं तो देश की जिम्मेदारी एक बार ले सकते हैं लेकिन इसकी अरे चुप करो अरे अब चुपो जाए काका एक पॉइंट पकड़ कर आज की जनरेशन के बारे में बात करना गलत होगा उस लड़के ने पीजा बरकर खिलाया होगा ठैंक्स के रूप में उस लड़की ने ऐसा छोड़ा होगा एई यह आप बोले जा रहे हो तुम चुप करा सरा अरे इसलिए छोड़ा होगा उसने अभे काले एक पाद का मेंटर लेकर सुबह से बात कर रहा है यह बहुत होगा चुप हो जाए तू कुछ भी कहे मैंने बहुत बार नोटिस किया है आज कल की यंग जनरेशन को जिम्मेदारी का ज़रा भी अहसास नहीं है यह बात गलत है सर जिम्मेदारी जहनने के लिए ही पैदा करके बड़ा करते हैं और आप कहे रहे हो कि जिम्मेदारी नहीं उठाते हैं नई जनरेशन सही नहीं है नई जनरेशन सही नहीं है ऐसा चिलाते रहे तो इस उम्र में खून का गरम रहना ये एक साइन्स है कुट्टा बकरी गाय सब का खून गरम होता है ये सब सोचकर बस में सीट नहीं मिलेगी तो इसके लिए लड़ने के लिए तयार रहेंगे क्या अरेजेवी ये साइरे पोइंट कहा रखे थे तुमने अरे बोल बोल अरे तु भी एक इंट बोल दे उसे बोल दे ये तो बोलती ही बंद कर देती है बहुत बढ़िया बेटा बहुत बढ़िया इस बार भी हरा तिया एए या बढ़े मुझे क्या रहे हो अरे तुझे ही बोल रहा हूं जा न अठेज तो रहा हूं है फाल तुट टेंशन मात है मैं क्या करूँगा मुझे खुद नहीं पता क्या अठीग है जाट रहा हूं उऺग ग्या करेगा तू जल जा चोड़ दिया माफ अफ प्रफ कर दिया था नहीं तू मत छोड़ा उस लड़की को बिल्कुल मत छोड़ा तू है जा बे क्या बोला हराना है हां हुआ है हम अग अगर नहीं है है जा बे हम मैं कहते ही मैं एकदम सच कह रहा हूं हमारे देश के लोग ही सही नहीं है ऐसा क्यों एक सो चालिस करोड जनसंक्या पार करने के बाद भी कोई भी जनसंक्या कम करने के बारे में नहीं सोचता हमारा देश ही सही नहीं है शंकर भाया जन संख्या बढ़ रही है ये मानते है लेकिन इससे देश नहीं बढ़ रहा है ये कहा तो फिर मैं नहीं मानती उठते समय तो तू लाइटिंग की तरह उठता है लेकिन उसके बाद उस लड़की के दिये हुए पॉइंट्स पर बक्रा बन जाता है आराम से चुक्चा बैट न भाई दूम कुछ भी मत बोलना अहीं क्या बात कर रहे हैं यह इससे क्या हुख भाई इतने क्यों पेर रहा है एक लड़की रोज बस में बेजज़ती कर देती है यार तो तुमने उसे ऐसे ही छोड़ दिया दो चिपका देना चाहे था ना लड़का होता तो बात अलग होती है लड़की है तो वो कुछ भी कर सकती है क्या वैसे कौन है वो लड़की कुछ पता नहीं है रहे मैं जिस बस म क्यों ना हो कल बस टॉपर सबक सिखा के रहेंगे सबज़ के एक तम बिल्कुल चलो पैग मारो हाप तो नए आज तो मैं नहीं छोड़ूंगा उसमें कमीना भी है मत्षोड़ना गया उम्र हो गई फिर भी एसी बाते करता है ना सुर सुर की तरह है वह बिल्कुल नहीं छोड सुरिसा भाई मालिख है इनकी बहुत सारी फैक्ट्री जब से यहां हूँ पहली बार देखा है रिजल्च कर दो भुच्छा भाई धर्मा धर्मा तुरांत मार्कटिंग टीम को बलाओ, समझ गए ना? हेई, excuse me, who are you? It's okay, leave him. कौन हो तुम? Sir, sir, सर थोड़ी बात करनी थे, मुझे. Go ahead. Personally, sir. Boys, if you don't mind, please. Okay, sir. Sir, बोलो, क्या बात है? Sir, आपने 20 साल पहले सागर विश्वधर आश्रम से एक बच्ची को गोद लिया था, न, sir? Yes, ये बात तुम्हें कैसे पता है? Actually, मैं भी उसी समय उस अनात आश्रम में था, sir. जिस लड़की को गोद लिया था, वो मेरी बहुत बेस्ट फ्रेंड थी, sir. That's a surprise. मैं इस बात को सुनकर पूरी तरह से एकदम शौक हो गया हूँ. You know what, Mr.. धर्मा. धर्मा. देखो धर्मा, आज तुम्हें मेरे घर आना ही होगा. मेरी बेटी को फ्रेंड्स बहुत पसंद है. अकर आज में तुम्हें अपने घर ले गया, तो वो मुझे अपना हीरो समझेगी. Sir, अपकी बेटी अभी क्या कर रही है? कैसी, मतलब कैसी है वो? तुमने देखा नहीं है ना? नहीं. I'll show you. कैसी, मतलब कैसी, मतलब काहता थ deber. कैसी, मतलब कहते uniqu कुमना हीरो. कैसी, मतलब का लेका स समझेगी. यार वो चाहे कोई बी लड़की क्यों ना हो गल बस टॉपपर सबक सिखा के रहेंगे समझे अ आख कर लो सर वो मैं मूझे यार मुझे एक जरूरी काम है मैं बात में मिलता हूं हथए भाद में मिलता हूं ज़ाह सर प्लीम है अब जरूरी काम है यह जो कि अज ए सब्देश करो आज अए टाओ ना कि अज़िए रिसीव करो आप जो रही है ना वो अला देख कर अधर मका फूना आप बोलो गुरू अरे कहां हो तुम लोगा बस्टॉप पर आये है उस लड़की को छोड़ेंगे नहीं आपको बहुत होशार समझती है ना अरे वो मेरी जानपेचान वाली लड़की है भाई मैंने बस ऐसी मजा किया थ जाने के लिए कहां था ना जाकर मिले क्या एरे मैंने सुनाए कि अगर बाल बड़े हो तो बसका चार्ज कम होता है चलो हमारी टीम बेटर भी आगए ना भाई वारी टीम बेटर है अरे किसे दो अरे कितनी बार दू दे दिया क्या दे तो दिया आचा ठीक है यह ले बड़े मल्या ताड़ी कौन है कौन है मल्या ताड़ी अरे बेटी तेरा स्टॉप आ गया है उतर जा बेटी अरे उतर ना अरे जाना यहां पागल कर देती है यह अरे जाओ असलो हसलो मेरा दुख मुझे ही पता है अब करने जा रहा है एक खून पीजाने वाले अब है खून पीजाने वाली को फून पून पीजाने । इडना पून पून पना पून पून पून्प आप मुणचर अारे उतर जागल सुन प्राइव मुण पर्स जानपल क्या तुम्बी ना कितने साल हो गए तुझे देखे हुए कैसा बन गए तु देख अठारा साल तो हो गए हस क्यों रहा है नहीं कुछ नहीं मैं तुझे वापस कभी देखूंगी मैंने कभी मैंजन नहीं किया था मैंने भी नहीं किया था मैं कौन हूँ तुझी कैसे पता चला तुम्हारे पापा की शकल थोड़ी थोड़ी याद थी तो कल मैंने उनको कंपनी में देखा और उनसे बात करने पर पता चला कि तुम यह खून पीने वाली हो जब मैंने तुम्हें बस में यूनिफॉर्म में देखा था तब ही समझ गए थी कि तुम हमारी कंपनी में काम करता है तो अब ही कहा हो तुम? एक कपल ने मुझे गोड लिया था मैं उनी के साथ हूँ वाउ, ये माबाप के नाम की फीलिंग कितनी ब्यूटिफुल होती है ना हम दोनों बहुत लखी है वैसे दिरा घर कहा है? यही पर कोयमपूर नगर में हस क्यों रहे तू? नहीं, कुछ ने, कुछ ने बोलना तुम बस में उल्टी सिदी बातें कर रही थी ना तो वहीं दो लगा के देने का मन कर रहा था क्यों इतना इरिटेट हो रहा था? और नहीं तो क्या लड़कियां सही चल रही है कहा तो तुम कहने लगी कि जब टाइटनिक डूब रहा था तब उनके लिए लड़कों ने बहुत बड़ा योगदान दिया था अरे, वो तो मूवी है, उसमें तो कुछ भी हो सकता है मुझे भी सच में एकदम अजीब और गरीब क्यारेक्टर लग रहा था और नहीं तो क्या नदी के सारे नाम औरतों के नाम पर किसी मर्द ने रखे हैं कहा तो हाँ, खराब करने में असान होता है ना इसलिए ऐसा कहा ना मैंने सिर्फ तुम्हें छेड़ने के लिए ऐसा कहा था होती है, तब ही से उनके साथ यह होने लगता है यही सच में, बहुत ग्रेट है तू इन फाक्ट, मैंने अपने फ्रेंड्स, माबाप और बाकी सब को तेरे बारे में बताया था क्या बताया? बस में मुझे एक लड़का मिलता है और बहुत अच्छी बाते करता है लेकिन मैंने उसे एक कॉमेडी पिछ बना कर रखा है एक्चुली वो मैंने अपने फ्रेंड्स को कहा था क्या कहा था? ने, कुछ नहीं बताओ ना अरे, कुछ नहीं जाने दो ना एक लड़की बस में मिलती है और मुझे बहुत तकलीफ देती है कुछ भी काओ, एक अलग तरीके के लॉजिक से मुझे हरा देती है इसलिए मेरे फ्रेंड्स ने तुझे मारने का प्लान भी बनाया था अरे, बापरे इतना टॉर्चर किया था मैंने तुम्हे उपर से पूछती है अरे, देखो, उनकी सो साल की उमर है, वहीं पर है, मेरे दोस्त लोग आओ, तुम्हेरी जान पेचन करें तुम लोग आपस में टेड़े मेरे नाम रखते हो ना उसी नाम से पेच्चान कराओगे ना रोज दे, मेरी पुरानी फ्रेंड है और ये नागा, इसको पुस करके बुलाते है और ये विजी, बहुत बड़ी मुसीबत ये नविन, और आम इसे मैं गैस करू क्या, पक्का ये पुराना होगा ये बोलो ना बट्टू, चुचा बैठे रहो चलो, ठीक है, मैं बात में मिलता हो तुम लोगे से बात में मिलता हो तुमने जो नाम रखे हैं, उसी से सब को बुलाओगे मेरी एक बहुत गंभीर समस्या है शादी करने के लिए 18 साल के उमर होनी चाहिए सरकार कहती है लेकिन मेरे हिसाब से शादी करने के लिए प्यार होना जरूरी हो, ऐसा कानून बनना चाहिए और इन स्कूलों में मैथ, साइन्स, हिस्ट्री, जोग्रफी ये सिखाने से बेहतर इनसान के बारे में और उसके शरीर, दिल और भावना के बारे में सिखाया जाए तो बेहतर होगा हलो, सारे लोग, सुलो हमारी कावेरी नदी का पानी छोड़ना बहुत बड़ा न्याय है लेकिन उसी कावेरी नदी को गंदा करते है तो ये कहा का न्याय है पांच रुपे की बॉटल, दस रुपे में लेकिन बिल मैं दे दूँगा, डॉन्ट वरी सब लोग अपनी अउलाद को डॉक्टर, इंजिनियर बनाएंगे तो कैसे चलेगा लाइफ में सिर्फ डिग्री पाना ही ज़रूरी है क्या पब्लिकली बहुत गंदगी हो गई है सेनेटाइजर मारना ज़रूरी है घर में मिया बीवी का जग्रा हो तो बच्चों को पताना चले उससे भी ज़रूरी है पेरेंट्स को पताना चले और दों को सैनेट्री पेट्ट प्री देकर योगा, कपाल भाती यह सब सिखाकर स्वस्थ रखना चाहिए मुझे बिल भरना है, समय हो गया है मैं चलता हूँ थाइंक्यू एक्स्क्यूज में, कान ऐ टेक दिस? अल यार्स थाइंक्यू गॉड ब्लेस यू चलता हूँ कौन है यार, यह तुम्हारी पैचान के पागल लग रहा है यह मुझे तो ऐसा नहीं लग रहा है देखो, कितनी सारी अच्छी बाते जानता है वो इतनी सारी बाते जानता है न, इसलिए पागल हो गया है तिर भी, पागल लोग ही भगवान होते हैं बिना किसी इच्छाके और बिना किसी को तकलीफ दिये, सिर्फ वही लोग जीते हैं इसका कोई नाम रखना चाहिए वाउ, सूपब, हम इसे सन्यासी कहकर बुलाएंगे ऐसे नाम तुझे कहां से याद आ जाते हैं? पापा को मुश्किल दिनों में इसी नाम से बुलाती थी, इसलिए ठीक है, अब मैं चलती हूँ, कल घर आना मत भूलना, बाई-बाई बाई, नमस्ते क्या रे रवी, एलेक्शन के बारे में तू बूल गया क्या? पिछली बार क्या हुआ था याद है ना, रिपीट नहीं होना चाहिए इस बार अगर जीत गया, तो एमेले के सीट की गैरंटी है मैं एमेले बन गया, तो लाइफ बदल जाएगी तुम लोगों की वो भरुसा हमें भी है इस बार मेरे सामने, एलेक्शन में जो खड़ा हुआ है, वो एक सर्विसमैन है और उसका राइट एंड है, तेरे एरिया का धर्मा, वह ही प्रॉब्लम है अगर इस बार मुझे जीतना है, तो इस एरिया का एक भी वोट उदर नहीं जाना चाहिए समझ गया ना तू ठीक है बाई, इस बात का मैं ख्याल रखूंगा कितना भी खर्चा हो जाए, लेकिन जीत मेरी ओनी चाहिए उस धर्मा पे नजर रखना, नहीं तो तू गया ठीक है बाई वैसे ये धर्मा है का वाउ, इतने बड़े घर में रहती है तू अरे, बोरिंग है यार चल, पापा से मिलाती हूँ, ठीक है? हाई पापा हाई बेटी पापा, डिस इस माई फ्रेंड धर्मा मैं सत्या ट्रांस वर्क में ही काम करता हूँ, सर हाउ और यू, आइम कुट, सर बेटा, इफ यू दून माइड, नो काम माम चलो मम्मी से मिलवात हूँ माँ, येस बेबी ये है मेरा फ्रेंड हलो, आइम बानसा धर्मा, ये मेरा चाइल्धूड फ्रेंड है हम लोग अचानक से मिल गए, मेरी मा कितनी जौद अक्यूट है, ना सत्या, मम्मी मैंने आपको एक बार बताया था, बस में एक लड़का मिला था, और तों के बारे में बहुत अच्छी बाते कर रहा था ओ, जब सत्या ने मुझे ये बात बताई इट रिली टॉट्श्च माइ अच्छी आ रिली डीप अच्छी आम वेरी इमोशन अफटे हो रिंग दाद आइवस तिंकिंग कि तुम लेडीज के बारे में इतना सोचते हो तो तुम लेक्चरर क्यों नहीं बन जाते हैं अरे ने-ने, वो गलती से फ्लो में निकल गया था मैडम नहीं आर धर्मा, तुम ये कर सकते हो इनफेक्ट वहाँ पर बात करने के लिए तुम जैसे लोग ही चाहिए सत्या, तुम्हारे डार का बिजनेस ट्रिप शेडूल हो गया है जाकर डारी लेकर आओ, अभी आती हूँ धर्मा, क्या करते हो तुम? आपकी कंपनी में मेकेनिक हो मेडम मेरी बीटी का सुभाव, उसका लाइफस्टाइल तुम जानते हो ना? हाँ, थोड़ा बहुत पता है मेडम क्यों मेडम? कभी कभी उसके सोचने का तरीका, बात करने का तरीका आपस में बिल्कुल माच नहीं करता किसी के भी साथ बात करने लगती है, किसी से भी जगड़ा करने लगती है कहीं उसके साथ कुछ गलत ना हो जाए, इसी का डर लगता है, लेकिन इस वजे से उसे रोग कर लखना मेरा उदेश नहीं है, अगर उसे यही करने से खुशी मिलती है, तो हम कर भी क्या सकते हैं, जब तुम उसके साथ रहते हो, तो उसका ख्याल रखा करो, प्लीज, हाँ, ब पागल की तरह बरताब कर रही है, क्या कहा तुने? I'm sorry, क्या कहा? I said sorry, क्या कहा तुने पहले वो बता, पागल, I'm so glad तुमने ऐसा कहा, मेरा ड्रीम ही है पागलों की तरह जीना, मान मर्यादा को निकाल कर फैक देना, इच्छाओं के बिना ही लाइफस्टाइल है मेरा, क्या तुम, अरे, तेरे पापा ने इतना सब कुछ बना रखा है, उसे हैंडल करना सीखना, देखो, मेरे पास जैसे लोग गवर्मेंट का टेक्स भढ़ने से बचने के लिए NGO टेक्स के नाम पर धोका देते हैं, लेकिन मैं अपने पापा के हाथों से सच में NGO को डोनेट कराती ह मैं अभी NGO में काम करती हूँ, मुझे खुशी मिलती है उसमें, क्या है इस अंधेरे में, ओ, क्या नहीं है वो बता, क्यों रोती रहती है, वही प्रापलम है, सब कुछ है, अरे, तेरे पास सब कुछ है, तो प्रापलम कैसे हो सकती है, इसमें सस्पेंस या दिल्चस्पी क्या बात कर रही है, क्यों दिल्चस्पी नहीं है, तो सुन, जब मैं छोटी थी तब मेरे पापा के पस पैसे ही नहीं होते थे, मैं जो कुछ भी मांगती थी, उसे लाने में बहुत टाइम लगता था, उसके लिए इंतजार करने में जो मज़ा आता था, वो एकदम अलग लेवल का था, वो लाकर देने के बाद उस बात की खुशी रोज रहती थी, लेकिन अभी हमारे घर में सब कुछ है, अब मैं जो भी मांगती हूं मुझे जल्दी से मिल जाता है, और वैसे भी तुरंट आ जाने में वो मज़ा कहा है, खुशी तो बहुत होती थी लेकिन उस ऐसा कुछ कर, जो ज्यादा टफ हो, ऐसे एडवेंचर में हाट डालना? टफ एडवेंचर? मेरे हिसाब से ऐसा कुछ भी नहीं है, अगर इंसान अपने भविश्य के लिए कुछ भी सोचे तो उसे हासिल कर सकता है, अरे यश्वंत पुर जाकर आना जितना आसान है उतना ही मंगल ग्रहजा कराना, हमसे ज्यादा अगर कुछ पाएं तो वो अचीवमेंट नहीं होती, बलकि जिसमें अंदर से खुशी मिले वो अचीवमेंट होती है, मुझे यह समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन एक बात तो एकदम सच है, कि तेरे लिए सब कुछ पॉसिबल है, अल हम जरनी पर निकलते तो उसमें जो खुशी मिलती है ना, वो कहीं नहीं मिलती, यह बात तो गलत नहीं है, मानती है ना पता है, दुनिया की सौ इच्छाय पूरी करते करते, अगर हमने अपने आपको खो दिया, तो समझो कुछ भी ठीक नहीं होगा, इसी बात के लिए मैं खुश हूँ, मैं यहां की रॉयल एंफिल्ड हूँ, और मैं ही डेस्टिनी हूँ, इंट्रेस्टिंग, हलो, हाँ, आओ ओल मॉंग, रुको तो कुछ तो बोलो ना, इधर आओ, अभी मैंने एक आइरन बॉक्स ढूनने का प्लान बनाया है, मैं जो ढूनूंगा उसकी स्पेशिलिटी क्या है, तुमको पता है, तुमको विश्वास नहीं होगा, लेकिन तुने जो खो जाया है ना, सोते हुए इंसान के लिए, और टूटी हुए जिन्दगी के लिए, आइरन ढून कर लाना ही मेरे आइरन बॉक्स की स्पेशिलिटी है, इन चीजों की दुनिया को बहुत दरूरत है, ठीक है मैं चलता हूँ, मेरा बिजनेस पार्टनर इन इंतजार कर रहा है, बिल भरना हो उनके बस जो फ्रीडम है वो तेरे पास नहीं, काय का फ्रीडम यार, देख तो नहीं, जिन्दगी में श्रम नहीं, सिर्फ भ्रम है, बड़े-बड़े सपने देखना, सिर्फ जिन्दगी नहीं होती है, कई लोग अच्छे बुरे भी होते हैं, एजुकेशन और हेल्थ प् को भी पेवेंट देनी चाहिए, बिल्कुल, मावाब की जायदाद बच्चों को मिले, पत्ली अपने पती से कभी न कहें, कि तुम अपनी जिम्मेदारी नहीं लेते हो, मौत से अच्छा कोई आराम नहीं है, श्मशान से अच्छा कोई स्थान नहीं है, जो लगता है उसे स तुम भी इनकी तरह करके दिखाओ ना, चला भी चलता है, जब देखो बखबख करती रहती है, अच्छा वो सब छोड़ा, आज हम लोग कहां पर जा रहे हैं, वो तो बता, मुझे क्या पता, रुको मैं अंकल से पूछती हूँ, अंकल, हम कहां जा रहे हैं, जाओ यार, क् अं, एक्स्क्यूज मी, अं, क्या सत्या, छोड़ मा, तुम्हार ले भी एक ले लेती हो, और ही, वो टेस्ट बहुत बढ़िया, मेरी बढ़िया, देखो ना, अरे बाबा, तेरे पैर बढ़ता हूँ, चली यहां से, मेरी बात सुन, तेरे बाप के बास आदा बैंगलोरू और तू भी न, यह इस तरह से लोगों को सता रही है, अरे इस बात पे तो इतना भोल रहा है, अब ही तो बहुत पुछ बाकी है, आज़ा, आज़ा, क्या हुआ भाई, आपने बुलाया मुझे, धर्मा, कॉर्पुरेशन का एलेक्शन अनौन्स हो गया है, पता चला है भाई, इस बार क्रांती सिन्ना के सामने, एक सच्चा और इमानदार आदमी खड़ा है, मैं उनको ही सपोर्ट कर रहा हूँ, इस साल कौन जीतेगा, यह ड पैसे लेते हैं, लेकिन वोट तो सरफ मालिक को ही देंगे न, मुझे पता है धर्मा, तुम्हारे लोग मुझे धोखा नहीं देंगे, वो सिन्धा हारना चाहिए, हारेगा, हम हराएंगे उसे, इस बार हमारे एरिया वालों ने फैसला किया है, हम लोग मालिक को ही वोट दे तुम लोगों को जो करना है, कर लो, जाओ, निकलो यहां से, जाओ, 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 हम लोग कहां जा रहे हैं अभी, किससे पता, अब यह क्या है, अरे मुझे अभी खायाल आया कि मैं सिर्फ पांच मिनिट ही जिन्दा रहूंगी, फिर मैंने सोचा कि मैं पांच मिनिट क्या कर सकती हूं, और वैसे ही मैंने एक्स्प्लें कर दिया, तेरे दिमाग में बस ऐसे ही थोड़ साते हैं गया, अंकल, गए थे क् क्या बेटी सुबह सुबह मुला कर रही हो, और क्या किसी को भी सताती रहती है, चुप रहना, आंटी आ रही है, उनसे पुछ दे, आंटी, ये क्या सुबह सुबह बीच रास्ते में लड़की का मुव बन करके रखा है, हारटा, आंटी, मैंने सुना कि आपने जाना कहा पर बेटी, आए तो पागल लड़की है, यही सब सुना था किया तुमको, कहा भास गई, मैं सच कह रही हूँ, हर रोज एट लीस, पांच मिनिट के लिए तो हम ये सोच ले, कि हमारी ये पांच मिनिट ही बाकी है, और इन्हे ही हम खुल कर जी लें, तो जीने का अच्छा था, सुनो, सुनो, अभी तो सोच कि हम सर्फ पांच मिनिट के लिए जिन्दा है, सोच ना, मुझे ये सब नहीं चाहिए, मैं जिन्दा रहूँगा, और इस बात का पूरा कॉन्फिदेंस मुझे, मेरी बात सुन, तो सच पता, सच में जा रहा है ना, कहां पर, द इसे कले, रेडियो में अगर गाना नहीं होता, तो हम अपनी फ्रीक्वेंसी सेट करके, अपनी पसंद का गाना नहीं सुन पाते, जो हम अपनी जिन्दगी के लिए चाहिए, हमें वही करना चाहिए, ये हमारी जिन्दगी का ट्यून है, हमें उसे सेट करना चाहिए, एक ब कानी और तेरी तरह की做t صिर्फ फिल्मों में ही चलती है रियल लाइफ में नहीं होता है वहां पर यह सब कुछ हो सकता है लेकिन यहां पर कार बंग दा पैशा बस यह यह के लाइफ कितनी अच्छी होती है ना चल दिखाता हूं किया अच्छा लगता है अरे चलना दिखाता हूं तुरी क्या चाहिए आपको कुछ दे दो भाईया आए तेरी लाइफ तो बहुत बड़ी थ्रील है कोई ना कोई कुछ ना कुछ तो देगा इसी लाइफ को एंजॉय कर इंजय करो कौन है ओट्वी में इसे मज़े की पड़ी यह तो किसी काम काने इस बहुत के लेका है आपके लाइफ तो बहुत थ्री लेना और उपर से जो यह गरीबी है वह इंटसार दोस्तों गृण अलगी मज़ा है दीदी, तो एंजॉय करो ना उसे, अरे तेरी लाइफ में तो बहुत थ्रिल है, कुछ तो देही दे, दीदी, I love you, सिंदगी को लड़का-लड़की दोनों के point of view से समझने वाली आप ही हो दीदी, I love you, दीदी, खुश रहो, बेटी, खुश रहो, दीदी, पैसे? मुझे जो चाहिए था, वो मुझे मिल गया, बेटी, और कुछ नहीं चाहिए, चल ठीक है न, अभी, वो लड़की कैसी है? हुँँँँँँँँँँँँँड़की दीक है, झास भी, झास लिए तक मॉव़की है, हुँँँआख भी, ते है, हुँँख चुँँँए! हुँँँद़탁 thankfully? मेंटल है यार एक्सप्रेशन सही पता चिजग गया जाने दे यार समच बे आया कुछ छोड़ दो रभी अगर चाहता है कि ये वीडियो बारा ना हो तो तू और तेरे एरिया के सारे वोट सिनह भाई की तरफ आने चाहिए समझाना और अगर पल्टी मारी तो तू गया इसी दुनिया में तुझे नर्ग दिखा देंगे समझ गया ना तू अगर चाहिए समझाना तू अगर पल्टी मारी तू पल्टी मारी तू दू दू पल्टी मारी तू झाल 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 खाल पगली, अरे कहां जा रहे हैं हम लोग किसे पता ये कौन है पता है किज्गी नहीं तो तु उससे देख कर हस कु रही है रिंगाशने के लिये पहचान उनी चाहिये यह और ये चाहिए गया पुदें में क्या गल्ती है ये एक ऐपराद किया है गया अरे वो बेचारा अपने इसाब से कुछ तो सोचते हुए जा रहा होगा उसे देखके हसकर यह कौन है सोचकर सिर्ख हो जाने लगना ही आपराद है अच्छा तूसकी लाइफ को देखकर बहुत खुश की हो रही है रहे अरे यार तू पता नहीं हर वक्त डेट क्यों फील करता रहता है अभी सुन यार खुद को खुश रखना समाच सेवा जैसा ही होता है हम खुद में खुश रहें यह हमारी जिम्मेदारी है और इसी तरह हम अपने आसपास के लोगों को भी खुश रख सकते हैं हमारी जिम्मेदारी है अगर हमारे हसने से किसी और को खुशी मिलती है तो इसमें क्या गलित है? इसमें क्या प्रॉब्लम है? हमारी एक खुशी कई लोगों की जिंदगी बदल सकती है समझ गए न? अगर घर में रहना तो सारे खड़की दर्वाजे बंद कर लिना आस पास सब बैचरल लोटके रहते हैं सबस्क्राइब अरे सुनिये तू कबसे वो लोफर मुझे ही देखकर हसता जा रहा है जी यह अपराद हो सकता है उन्हों ने अपने लेवल से ही बहेव किया लेकिन तुम्हारा इंटेंशन तो सही यह हसी के जो एंष्ट होता है ना यह हमारे देश के लोग नहीं जान सकते हैं बात करती है यह हुनकी गलती है यार हसने वा वालों की नहीं पना इसा है यहां के यह चलिह यह किर धो हम किसी को भी तो हसना चाहिए निट हो किसा इसे समाद सेवा ही होती है यह जो बोल रही है सही है क्या शंकर भाई और क्या तू किसी को भी देखता है तो तो अपना मूँ बना लिता है तूने ऐसा क्या किया जो वो तेरी ऐसी शकल देखे सोसाइटी के प्रेशर से परिशान लोगों को अगर समाइल वाली पेइन किलर दोगे तो तुम्हारा क्या चला जाएगा बोल शंकर भाई हाँ हाँ मेटी तुम जो कह रही हूँ सच है यह नहीं होगा तो वो नहीं होगा रास्ते से जा रहा है इंसान कुछ भी सोच रहा होता है अगर उसे देखकर हम लोग हस देंगे तो उसे खुशी मिलेगी क्या बताओ आपी देखा था ना मैंने खुशी के लिए आंटी की तरफ स क्या नतीजा हो दो तो तो तेरी गलती है स्माइल कैसे करते हैं तुझे पता होना चाहिए किस तरह से करते हैं किस तरह से कहूं पहले तो ऐसे करते हैं यहीं सब करने के लिए ना कहता हूं मैं सोरी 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 माई बैड वाल तुम्हें किसी को भी देकर हसने लग जाना और लाल चिटी को अपनी बॉड़ी पर चड़ा ले ना दोनों एकी बात है क्यों शंकर भाई बोलो ना आप तूने सच का हंड़ेट परसंट सच का है जब लोग ऐसे हो तब ऐसा ही होना जाहिए इस तूने सच का gotosa near D statement सच जब यह हम क्या कह रहे और आप क्या कह रहे ही हो मेरे बाइप की किसम मुझे खुद नहीं पता कि मैं क्या कर दो मां किसम समझति क्या आपको तुम दोनों रोज आपयों लुट नहीं से तुम दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया है प्यार वो भी मेंटल से शंकर भाई आप दारुपी के बोलते रहे चल भाई यहां से पीने के बाद यह कुछ भी बात करते रहे हैं चलो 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 भाई शंकर भाई लब बाइट्स गुड़ नाइट मुझे घर जाना है यह बात सुनके मुझे कितना अच्छा लग रहा है पता है कि तुझे इतनी चल्दी छांती मिल जाए कि मैंने सोचा नहीं था वैसे भी आगे आगे आटो स्टाइंड है चल तुझे वहां पर आटो में बिटा दाओं चल आराम से मिम सहाब में तुझे इतनी चोट कैसी लग गई किसके घर के कमपॉर्ण पर चड़ने गई थी पैर के नीचे केले का छिलका आ गया था दिखाई नहीं दिया अब मैं कुछ दिन के लिए आराम से रह सकूंगा सुखन्या हां मिम सहाब आती हूं जरा इने पकड़ि आराम से रह सकूंगा स्वाब आती है मैं तुझे ढूंड रही थी अर्जेंट काम है जल्ली जाना है जल्ली बैट मैं बात में मिलता हूँ हाँ हाँ थार्मा बोल रहे हो ना मैं बोल रही हूं सत्या की माँ मैं पागल हो गई हूं इसलिए अरे वो पुराना रोगया कुछ नया हो तो बता तू बात मत कर मुझसे सब तेरी वजह से हुआ है तेरी तो अरे चोड़ मेरे वाल अरे चोड़ना अरे चोड़ना अरे यह क्या है तेरी आपे देखने ही पारी है यह तो ना पागलों की तरह ही बहुत अच्छी लगती है चले गल आगई अच्छी कब्ड़ पैंदे कोई खिचड़ी पगरी है तेरे में चलो रहे हैं सत्या वो तुझसे सच्चा प्यार नहीं करता है क्या पता नहीं यार पहले तु वो बात पता कर रहे हैं कैसे पता करूं सत्या आजकल के लड़के जिस लड़की से प्यार करते हैं अगर वो किसी दूसरे लड़के से बात करेगी तो उन्हें बहुत जलन होती है अगर दो मिनिट में नहीं हुआ यह मेरा बॉइफ्रेंड है हम दोनोंने शादी करने की सोची है इतना क्यों हस रहे है तू यह तेरा बॉइफ्रेंड है अरे यह बंदर जैसा लग रहे है चल बैच्छापरी निकल यहां से यह रुप जब यह क्यों भगा दिया तूने उसे किसी और लड़के से तुझे प्रॉब्लम क्या है तू खुश रहे यही मेरी इच्छा है बस ल यह रहने दे रहने दे रहने दे ए गुरू एक चाय दे ना सरदर्थ करने लग जया यह चाय पीके निकल जाएगा क्या हुआ तूने कॉल किया था कल हमारे एंजियो की तरफ से कल्चर डे कर रहे हैं और हम वहां पर सारे अपाहिच बच्चों को बुला रहे हैं उन्हें खोशी दिलाने की कोशिश करेंगे ऐसे कामों में आप हमारा इस्तेमाल आराम से कर सकती है थांकी सो मच महनत मत करो बस आकर अटेंड कर लेना हम ठीक है शंकर भाई आको भी लेकर आना अरे क्या मस्ते ना स्था है देखना है एलो बोल धर्मा थोड़ी प्रॉब्लम हो गई है बैक स्टेज पर आना सारे बच्चों के एंटेटेइन्मेंट के लिए हमने एक टीन बुलाई थी और अभी अचानक से प्रॉब्लम हो गई है और वो अभी नहीं आ रहे बच्चों को निराश करना मुझे अच्छा नहीं लगेगा प्लीज कुछ करो न धर्मा अरे अभी तुम सर्टेन नहीं बत आर्टेज कारो अभी तुम सब कुछ बूला रा क्या ओ ना भाइका फोन है अर्जेंट अर्जेंट गया यहां प्रोग्राम करने अलों मना कर दिया तो हमको कुछ करना पड़ेगा गुरु अब अब थैसे प्यों आइंगे यार आरे वह प्यों की स्क्रिप्त थी ना भाई तुब तरह को नहीं है और आपके लिए भी चैरेक्टर है उसमें भी डायलोग नहीं है और कॉन करेंगा इस तुब तरह को देख लेंगे अच्छा एक है लेकर आता हूं तब तक एक्स्प्लेन करों कॉंसेट और यहां पर यहां पर एक माइथ लोजिकल शो हुआ था तब तक प्रैक्टिस कर लो बापरी इतना सब कहना है अरे यार आईये ना टेंशन मतलो बढ़िया एक्टिंग कराएंगे अब से शंकर भाया आपको एक्टिंग में इंट्रेस्ट है मैं बच्पन से हीरो बनना चाहता था राए करना चाहिए था ना अच्छी स्क्रिप्ट इंटिजार करता लगता है अगर तुम लोग ऐसे होगे तो मैं चला जाओंगा शंकर भाईया सॉरी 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 मेरा भी भाई सब लोग ने डायलोग सुन लिया डायलोग क्या है एक्टिंग कैसे करनी है इस बात की कोई जिंदा नहीं करेंगा सिर्फ कॉंसेट समझ कारिक्रम का अच्छी तरह से आनन्द लें यही मेरी आप सबसे विंती है कि क्यों यार क्या हुआ मैं अब तक इन छोटी-छोटी खुशियों से अपरी चित्था सत्या थैंक यू सो मच ए पागर चलो अगर दूसरों को देखकर एक इनुसें स्माइल ना दिसको और किसी दूसरे को थोड़ा सा भी प्यार ना कर सको तो वो इंसान इंसान नहीं है धर्मा आज़ा पीटा अन्यपुर्णा देखो यह नजरी नहीं आ रहा है अरे इस टाइम पर क्यों सिल रहे हैं जरा इसे सिल दोगी क्या ठीक है धर्मा खाना खाले बेटा मैंने आज तक अन्यपुर्णा जी को और रामा राव जी को एक स्माल तक नहीं दे आता हूँ सबीए देखा आपने उसने हसतार बात की हमसे आपने भी देखा ना कितने दिन हो गया उसे ऐसे हसते भी नहीं देखा प्यार जो होता है एलाइसी की तरह होता है बैनिफिट अगर चाहिए तो इंजिरी होना जरूरी है तो यहार मत जा आज तुझे क्या हुआ यह बता वह प्यार है की नहीं यह मैं बताऊंगा जब भी मैं उसको याद करता हूँ या जब वो मुझे याद आती है तो एक अलक क्वारने देखाना तो उसको मारने कामन करता है हमारी बहन को अगर कोई ऐसे देखेगा तो हमें भी वैसा लगेगा कुछ और बताना यार ढख मत खराब कर दो डरने की कोई बात नहीं है और सुन तुझे का डर लगता है ना तो मुझे सत्या समझ कर बोल देवाद एक बढ जोड़ना, जोड़ना, करूँ एक व चाहता है, करूँ यह सब तूम लोग मुझा ले? अरे यार। यह सब कुछे तुम लोग मुझे ले? यह यह था कहना तूम पां के चली जाएक कि एक मिनट मने को आपस करो से शुपराओ यह नद से किन आचे करो ना गुरू सत्या बोलो रागा यार बताया क्या मैं तेरे सामने हाथ जोडती हूं यार जाकर बोल देना अरे बस ही नहीं आई यार चाहे कुछ भी हो जाए आज बोल के ही रहना बोल दूंगा यार तू फोन रख पहले डर लग रहा है तू भी साथ में चलना देख ऐसा नहीं हो सकता हिम्मत करके जा और उसे बोल दे बोल दिया क्या अरे टेंशन क्यों दे रहे हो यार तुम सब ल बोल दूंगा चल फोन रख मतलब कि तुम नहीं बताओगी ना तू भी चलना प्लीज अरे यार बस नहीं आई तो उसके स्टॉप पर जाकर बोल दे आटो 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 कर दो आटो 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 कि अगए है अगया आटा अफवा आटो हूँ हं मिर्ट कि अभा गतव कि आटो आटो हूं हो अगया है अगया कि अगर्मा की स्टॉप से तूचर रही है दर्मा कहां मैंने दिखाई मी दे रहा है यह लूटी कट धर्मा शाम कितने दिनों के बाद मिले तुम यार नौ साल हो गए मुझे दुबई गए हुए परसों ही आया हूँ मैं यहां लोटके तुझसे बहुत सारी बातें करनी है मुझे चल घर चलते हैं नहीं फिर कभी मिलते हैं यार अरे चलना यार इतने दिनों के बाद मिला है घर भी नहीं जाएगा आज तो जाना ही पड़ेगा अरे भाई एक इंपोर्टन काम है मेरी बात तो सुनना कमाल है भाई इस रेंज तक सेटल हो गया है तुझ तो ठीक है ना बेटा धर्मा तुम्हारे पापा अनपूर्णा दीदी सब लोग ठीक है ना सब लोग अच्छे हैं आप लोग कैसे हों हम लोग भी ठीक हैं बेटा भगवान हमारा कभी साथ नहीं छोड़ते हैं बेटा तुम्हें तो पता ही है जब हम उस एरिया में रहते थे हम लोग ने कितनी तकलीफ उठाई सर उठा कर नहीं घुम पाते थे इसलिए छोटे बच्चे को लेकर निकल कर आ गए आज हम लोग इस मुकाम पर है इसका कारण यह मेरा बेटा ही है मां उमा यह सब बातें अब क्य हूं तो मेरी इतनी अच्छी स्थिती की वज़ा तुम ही हो धर्मा अरे मैं कहां से यार तुम मुझसे हमेशा एक बात कहते थे याद है न तुम्हें कौन सी बात रहे पैरों से चलेंगे तो इंसान और अगर कार से चलेंगे तो बड़ा इंसान उस बात ने जिन्दगी के बारे में सोचने का मेरा तरीका ही बदल दिया सोच ही अलग हो गई लोगों के पैर पकड़ पकड़ कर मैं दुबई पहुचा शुरू में जू भी काम मिला वही करके सर्वाइब किया मैंने और अब मेरा खुद का बिजनिस है तेरी एक बात ने मुझे सड़क से उठा कर य इतना बड़ा बना दिया वही बात तु भूल गया तुझे भी बड़ा बनना होगा धर्मा अरे यार तू अभी आया तुमने तो बंपर लौटरी जीत लिया है सत्यम प्रूप के चेर्मेन की बेटी को पटा लिया है ए तुझे आखिर क्या करना है कोई और बात हो दो बात क्या गलत बोला मैंने तुम्हारी कई हुई बात मैंने आज कह दी तो गलत लग रहा है तुम्हारा रूला लगे हमारा रूला लगे क्या अभी क्या करोगे मारोगे क्या येलो मेरे जूते से मुझे मारो लेकिन एक बात ध्यान रखो तुम्हारे और मेरे बीच में लव नहीं इस टाइम पर मम्मी पापा को बता कर तो आई हुआ है अभी टाइम क्या हुआ है रात के दो बज रहे हैं अभी डेट फर्स्ट मन्त एप्रिल मेरा तो पहले ही फूल बनाने का काम हो गया अब मैं चलती हूँ एप्रिल फूल हाँ इन लोगों को कैसे समझाओ मैं कि इससे पैसो के लिए प्यार नहीं करता मैं अग्सान बनना ही मेरा सपना और वो सपना सथा की वज़े से डिस्टब हो यह मुझे पसंद नहीं और मेरे इस अपने को वो-पूरा करी यह भी मुझे पसंद नहीं अपनी लाइफ में सब कुछ में अपनी मैनाज से करूँगा सत्रेट क्या हुआ jar आ यार कानोन से हम बच सकते हैं लिखिन इस प्यार से नहीं बच सकते केस केस क्लिए होने- कितना सहना पड़ेगा सार तो नहीं पड़े का धर्मा कोई रास्ता नहीं है कोट है ना कोट का केस सेना बड़ी बात नहीं है सर केस की फीज भरने के लिए नापसंद काम करने पड़ते हैं न वो सेना थोड़ा मुश्किल हो रहा है डाडी मैं पढ़ाई करने के लिए नियूजिलेंड जाओंगी आप कर रही हो बेटी यह अजानक कैसे डिसीजन लिया प्लीज डाडी मुझे जाना ही है प्लीज रैडी करवा देना ओके ठीक है बेटा बच्चों का खयाल रखना पूरा फंड में न्यूजिलांड में रहने के बाद क्लियर करवा दूंगी धर्मा बगल की घर में जगदीश क कि बच्चे का नाम करण है आज हम दोनों जाकर आए हैं उन्होंने कहा कि अपने बेटे को ज़रूर भीज देना मैंने भी गहा कि ज़रूर आएगा एक बार वहाँ चला जाएगा के बेटा क्या है अन्नपूर्णा जी मेरा तो नसी भी फूटा हुआ है यह मम्मी पापा क् यह मेरा पैचानी नहीं है बंगों भी मेरे मम्मी पापा हो लेकिन मुझ में कोई फीलिंग नहीं आप एंगा है यह मेरे अंदर समझ ही नहीं है यह उस भात की मुझे कोई पहचन नहीं है पीज बुछ पर आप जोग अपने इमोशन करो गवान के लिए था क्ट्कत बाप म कि अनुपूर के चुनाओ का पनिना मा चुका है श्री निवास के विरोत्र गोरह ने लगभग 2,490 वोटों से बीजे ग्राप्स की है उन्हें उम्हत बहुत बदाईया कि अग्यों निकल यहां से चलो भाई निकल यहां से अगञे निकल यहां से कमीनों कहीं के मुझे बरबाद कर दिया ना छोड़ूंगा नहीं तुम लोगों को इससे अच्छा होता कि मैंने उस थर्मा को कॉल कर लिया होता इस बात की मिठाई है आज तु बड़ा हो गया क्या अज क्या स्पेशलेश एंकर भाई आज मदर्श्टे है ना इसलिए अज अपनी मां से प्यार करने वाला बच्चा है अरे अब अपनी मां से इतना प्यार करते हैं है कि अज़कों अज़ खञाउ पानी आहां रखा है बेटा ठीक है मा हाँ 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 मा हाँ मा हाँ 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 अनाथ लोगों को क्यों इतने सिंपती दिखाते हो यह मुझे आज पता चलाए मा पापा ममी के लिए क्या फिलिंग्स होती है मैं तो जानता ही नहीं था मा पिता दर्मा तेवीत मा तेवीत मा खुद दर्द में होने के बाद भी बेटे को दर्द ना हो जा है इस दर्द को सहन करने माईं तो होती है मा मुझे बाफ करें दो मा नहीं बेटा तुने कोई घलत نہیں कीजिए मैं तुझे माफ कर पापासे भी बाद करनी है मा सोरें, मैं भी बलाती ओ नहीं मा वो पहले कभी भी शानती से नहीं सो पाये थे अभी उनकी नीन खराब मत करूँ, सुभा बात करूँगा अब तो सोचा अब आप से सोचा बेचा माँ दिर्मा माँ आज मेरा सपना पूरा होगी है माँ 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 शब्द में यह शांती है माँ माँ अब तो सोचा मैं तेरे बापा को बता दूँगी सोचा धर्मा माँ माँ अब बात माँ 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 आजी को क्या ओगा सुनिए इस बस में सफर करने वाले यात्रियों आपसे मेरी एक विंती है काका आपको भी मिलागर बोला है मैंने ठीक से सुन लेना हर एक की जिन्दगी एक ना एक दिन खत्म हो जाएगी कितना भी दिन लगा लो लेकिन एक को छोड़कर दूसरे को जाना ही पड़ता है ऐसी ही घटन हमारे दोस धरमा की जिन्दगी में हुई है उनकी मा स्वर्ग में चली गई है दुख तो होता ही है लेकिन हमें अपनी जिन्दगी में हमेशा आगे बढ़ते र जाने के लिए एक जोग सनाना चाहता हूँ अरे जल्दी बोलना सुनाता हूँ ना क्या बताएंगा क्या सुनाओ में टेंशन हो रही है मुझे अरे यार मुझे तो जोग याद ही नहीं आ रहा है अरे जोग बोले के लिए खड़ा हुआ है अरे पागा देखास दिया फिर हसाले में कावया भोग गया देखो धर्मा मैं और इस बस में रहने वाली सभी लोग तुमारी फैमिली की तरह है हम सब तुमारे साथ है खुद को अकेला मत समझो और सुनो जब भी अकेला पर महसूस हो तो सीधा ड्यूटी पे आ जाना सब मिलकर दुख बाटेंगे साब ठीक हो जाएगा थैंक यू सो मझ शंकर भाहिया पापा के दे हुए एलाइसी के पैसों से तो कोई बिजनेस स्टार्ट कर अभी तक तो वही काम क्यों कर रहा है मुझे उन पैसों से प्यार नहीं है वो बस वो प्यार करने वाले लोग इंपॉर्टन्ट है जानती हो उस बस में एक फैमिली की फिलिंग है मधू और मुझे उन्हें खोना पसंद नहीं है क्या हुआ गुरू ऐसे क्यों बैठे हो आप ऐसा क्यों कर रहे हो गुरू कितने दिनों तक यही कपड़े पहने रहेंगे आप एलेक्शन में हार हुई तो हमसे भी नाराज हैं क्या है उस धर्मा को छोड़ेंगे नहीं हम लोग ठीक है बोलिए कि क्या करने से आपको शांती मिलेगी बस बोलिए हम वही करेंगे उस धर्मा को उठाना होगा उससे अपना बत्ला पूरा करूंगा ठीक है गुरू उठाते हैं उसे ठालेंगे गुरू उसे खतम नहीं करना है लेकिन बिना प्लान के उसे नहीं उठाएंगे वो अकेला मुश्किल से रहता है हलो शंकर भाई हाँ धर्मा क्या हुआ अभी तक बस नहीं आई आज के बाद बस नहीं आएगी क्यों शंकर भाई पैसो का कलेक्शन कम होने की वज़े से बस को कैंसिल कर दिया गया अब से बस नहीं आएगी मैं बात में कॉल करता हूँ सत्या जाने के लिए एक घंटा बचाए जल्दी रेडी हो जाओ बेटा धर्मा से मिलने का मन कर रहा है क्या हो गया सत्या तुझे उसकी यादों से दूर जाने के लिए तूने ये सब किया है ना उसे देखने के लिए नहीं जब उसकी माँ चली गई तो मैं चाह कर भी उसको हिम्मत नहीं दे पाई उसे लैंड चली गई तो ये समुझे तकलीफ देगा एक बार उससे मिल लूँगी तो चली जाओंगी प्लीस सत्या ये सब सही नहीं है प्लीस नहां प्लीस नहां प्लीस फॉर्टी फाइब मिनट में वापस आना होगा थांक्यो सो मच नहां देख मैं अपनी स्कूटी से चलती हूं तेरे घर में किसी को पता भी नहीं चलेगा ठीक है प्लीस नहां प्लीस क्या हूँ असने हां ओ शिट लगता है पेट्रोल खत्म हो गया यार ओ नहीं ओ माइगाट बर्स और मोबाइल हम लोग घर पर ही छोड़ कर आ गए एक मिनिट रुक मैं कुछ करती हूं अरे यार भाया सौर रुपे हो तो दे दोगे गाड़ी में पेट्रोल खत्म हो गया है एक गंटे में आपकी अकाउन में हजार रुपे डलवा दूंगी प्लीस भाया मैं भीक नहीं मांग रही हूँ मैं भीक नहीं दे सकता यही मेरी आउकात है थैंक्स भाया सौर रुपे हो तो दे दोगे गाड़ी में पेट्रोल खत्म हो गया है पर्स और मोबाइल घर पर भूल गया है एक गंटे में रिटर्न कर दूंगी मैं सच कह रहे हूँ जूट नहीं बोल रहे हूँ भाया एक घंटे में आपके अकाउन में एक हजार रुपे ट्रांस्वर करवा दूंगी प्लीस आखिर तुम लोग भी जीने के लिए कैसे कैसे नाटा करते हो चाहिए तो लो इतने ही मेरे पास पैसे की कीमत नहीं होती है क्या पैसे कितने भी हो लेकिन पैसे किसे चाहिए ऐसा तुम कह रही हो न लेकिन एक दिन तुम्हें पैसों की कीमत समझ में आएगी ध्यान रखना सर, सर, गाड़ी में पेटरोल खत्म हो गया है, हंडेर्ड रुपीज हो तो दे दीजे, एक घंटे में वापस कर दूँगी अरे, उससे दे कर भेज दे थैंक यू सर, थैंक यू सो मच, सर, अपने अकाउंट की डीटेल दे दीजे, रिटर्न करने के लिए उसकी ज़रूरत नहीं हो, थैंक यू सर, लगता है घर में कोई नहीं है सत्या, वो जाते समय भी तुझसे नहीं मिला, जो लोग पसंद नहीं करते हैं अगर उनके साथ जिन्दगी जीए, तो जिन्दगी का कोई मतलब नहीं होता तुम दोनों का दूर हो जाना ही बेस्ट होगा सच चाहे कितना भी कड़वा क्यों न हो, हमें उसे अपनाना ही पड़ता है तू से फोन पर हिम्मत दे सकती थी जानी दे सत्या, प्यार में सभी लोग लखी नहीं होते हैं देख तू अपने आपको हर्ट मत कर, चल अब चलते हैं, वैसे भी बहुत लेट हो गया है फ्लाइट के लिए लेट हो रहा है, चल चलते हैं यार यार, तेरी गर्ल्फेंड के बाल मुझे बहुत पसंद आ गए उसके उपर गुस्सा नहीं था, लेकिन तेरे उपर जो गुस्सा है न, इसलिए तेरी जगा उसे उठा लिया मैंने, चला जा कहाने खतम करते हैं विए वार pouring प्लाइब नहीं करते हैं रेरी वे युस्साम प्लाइब सुरिए दरमा तू जो कह रहा था वही सही है मा चली गई सत्या और वो भी मा क्या हो दिये ये पता चलने पर I'm so sorry for your loss धर्मा Life is so strange जब हम कुछ होते हैं तो कुछ और पाने की खुशी भी होती है तुझे देखकर मुझे ऐसा ही लग रहा है बहुत कुछ पाया है तुने लगता है बहुत अमीर हो गया है तु अब आगे इससे तेरी लाइफ बहुत अच्छी होगी लाइफ की प्रॉब्लम नहीं है ये लाइफ स्टाइल की है लाइफ कैसे भी हो कि उसके साथ तो हम अच्छी तरह से जी लेंगे ना सत्या थेक है तो फिर अब में चलती हूं जो तुम्हें पता है तुम लोगों के साथ रहूंगा तुम्हें भी पागल हो जाऊंगा मुझे ऐसा लगता है ओल्ड मॉंग ठीक हो गया आगे चलो कहां इसे पता जब तक हूं तब तक तेरे लिए जियोंगा सब कुछ तू ही है यह जानना ही जिंदगी है देखो देखो वो परमानंद देखो क्या होगा कोई ना जाने कैसे हम खुद को मनाए क्या है गुरी यह सब अब होगा हम अकेले साय गोले कैसे रोके खुद ही रोए अरे बस करो गुरू अब मैं तुम्हारे साथ और नहीं रह पाऊंगा जो भी था चिन गया अब हम क्या करें खुद को रोक पाएंगे ऐसा है गम मिला अपना जीवन जीन पाएंगे हुआ रे मेरी किस्मत टिक टॉक बंद हुए बहुत दिन होगे भाई यह काने लिखे हुए मुझे बहुत टाइम हो गया हुआ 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 है